Hello friends, welcome back to my YouTube channel AJ fact में। हमारा आज का टॉपिक है भारत के रहस्यमय मंदिर part-1। भारत को आध्यात्मिक और साधना का केंद्र माना जाता है। यहाँ पर कई प्राचीन मंदिर हैं जिनका विशेष महत्व है। इनमें से कई मंदिर चमत्कारिक और रहस्यमयी है, लेकिन हम आपको बताएंगे ऐसे ही कुछ खास 10 प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हमारे पहले नंबर पर है करणी माता मंदिर। यह मंदिर बीकानेर राजस्थान में स्थित है। बहुत ही अनोखा मंदिर है ये। इस मंदिर में रहते हैं लगभग 20,000 काले चूहे। लाखों की संख्या में पर्यटक और श्रद्धालु यहाँ अपनी मनोकामना पूरी करने आते हैं। करणी माता, जिन्हें दुर्गा का अवतार माना जाता है, इनके मंदिर को चूहों वाला मंदिर भी कहा जाता है। यहाँ चूहों को काबा कहते हैं और उन्हें बाकायदा भोजन कराया जाता है और इनकी सुरक्षा की जाती है। यहाँ इतने चूहे हैं कि आप पाँव उठाकर भी नहीं चल सकते, आपको पाँव घसीट कर ही चलना पड़ेगा। अगर एक चूहा या काबा भी आपके पैरों के नीचे आ गया तो अपशकुन माना जाता है। कहा जाता है कि एक चूहा भी यदि आपके पैर के ऊपर से होकर गुजर गया तो आप पर देवी की कृपा हो गई समझो, और यदि सफ़ेद चूहा दिख गया तो आपकी मनोकामना पूर्ण हो गई। हमारे दूसरे नंबर पर है कन्याकुमारी मंदिर। कन्याकुमारी मंदिर कन्याकुमारी पॉइंट को इंडिया का सबसे निचला हिस्सा माना जाता है। यहाँ समुद्र तट पर ही कुमारी देवी का मंदिर है। यहाँ पार्वती के कन्या रूप को पूजा जाता है। ये देश का एकमात्र मंदिर है जहाँ मंदिर में प्रवेश करने के लिए पुरुषों को कमर के ऊपर के वस्त्र उतारने होंगे। प्रचलित कथा के अनुसार देवी का विवाह संपन्न न हो पाने के कारण बच गए दाल चावल बाद में कंकर बन गए। आश्चर्यजनक रूप से कन्याकुमारी के समुद्र तट की रेत में दाल चावल आकार और रंग रूप के कंकर बड़ी मात्रा में देखे जा सकते हैं। हमारे तीसरे नंबर पर है माँ कामाख्या देवी। माँ कामाख्या देवी का मंदिर असम की राजधानी गुवाहाटी में स्थित है। यह चमत्कारिक मंदिर माँ भगवती के 51 शक्तिपीठों में से एक है। यहाँ त्रिपुरा सुंदरी, मातंगी और कमला की प्रतिमा मुख्य रूप से स्थापित है। दूसरी ओर 7 अन्य रूपों की प्रतिमा अलग-अलग मंदिरों में स्थापित है जो मुख्य मंदिर को घेरे हैं। यहाँ मुख्य मंदिर में देवी भगवती की एक भी मूर्ति नहीं है। माना जाता है कि जब भगवान विष्णु सुदर्शन चक्र से माँ सती के शव को काटा था, कामाख्या में उनके शरीर का एक भाग गिरा था। जहाँ जहाँ पर माँ सती के अंग गिरे थे वह जगह शक्तिपीठ कहलाती है।
यहाँ कोई मूर्ति नहीं है। यहाँ माँ सती के शरीर के अंग की पूजा की जाती है। यहाँ हर किसी की कामना पूरी होती है, इसलिए इस मंदिर का नाम कामाख्या पड़ा। इस मंदिर में तीन भाग हैं। इसके पहले हिस्से में हर किसी को जाने की इजाज़त नहीं है। दूसरे हिस्से में माता के दर्शन होते हैं। यहाँ पर एक पत्थर से हमेशा पानी निकलता रहता है। बताया जाता है कि इस पत्थर में महीने में एक बार खून की धारा बहती है। पौराणिक मान्यता है कि साल में एक बार अम्बुबाची पर्व के दौरान माँ भगवती रजस्वला होती है और माँ भगवती की गर्भगृह स्थित महामुद्रा से निरंतर तीन दिनों तक जल प्रवाह के स्थान पर रक्त प्रवाहित होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, जहां हम बात करेंगे और के चमत्कारिक और रहस्यमय मंदिरों के बारे में। तो तब तक के लिए बाय बाय।